हेलो फ्रेंड्स, सपने में हाथ, पाँव, उंगली कटे हुए देखने का क्या मतलब होता है? सपने में खुद के या फिर किसी और के हाथ, पैर, उंगली कट जाए और तो आप उसका क्या मतलब होता है? आज हम आपको इस वीडियो में डिटेल से जानकारी शेयर करेंगे। अगर आप चैनल पे नए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि आने वाले सभी सपनों से रिलेटेड वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। आइए वीडियो शुरू करते हैं बिना देरी किए। तो सपने में हाथ, पाँव, उंगली कटा हुआ देखना अपना या फिर किसी और का क्या मतलब होता है? तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में अगर हाथ की उंगली कटी हुई दिखाई देती है आपको तो इसका मतलब होता है कि आपको आने वाले समय में कोई नया बदलाव न, नया परिवर्तन आपके जीवन में आएगा और आर्थिक उन्नति, धन लाभ होगा। यानी कि यह एक शुभ सपना माना गया है। सपने में अगर आपका या फिर आप किसी और का उंगली कटा हुआ आप देखते हैं, हाथ की उंगली, तो ये शुभ माना गया है। तो अगर आपने अगर सपने में ऐसा कुछ देखा है तो उसका मतलब शुभ होता है, आप निराश न होइए। सपने में हाथ की उंगली को कटा हुआ देखना एक शुभ सपना माना गया है। अगर आप सपने में हाथ आपका कटा हुआ है तो इसका क्या मतलब होता है? तो अगर सपने में अगर हाथ आपका कट जाता है आधे पर से, तो इस स्वप्न शास्त्र के अनुसार ये भी अशुभ नहीं है, थोड़ा शुभ ही माना गया ये भी। तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार अगर आपका सपने में हाथ कट जाता है या फिर किसी दूसरे का हाथ आप कटा हुआ देखते हैं तो इसका मतलब होता है कि आपको आने वाले समय में कुछ जो समस्याएँ थी वो थोड़ा दूर हो जाएंगी और आप सतर्क रहिए और अच्छे कार्य करिए, तब आपको सफलता अवश्य मिलेगी। अगर देख रहे हैं आप सपने में कि आपके हाथ, दोनों हाथों की उंगलियां कटी हुई हैं, तो इसका मतलब होता है कि आप जो कार्य कर रहे हैं उसमें थोड़ी परेशानियां तो आएंगी, लेकिन आप उसमें सफलता अवश्य हासिल कर पाएंगे। तो स्वप्न शास्त्र के अनुसार सपने में हाथ की उंगली, हाथ कटा हुआ देखना शुभ माना गया है। अगर आपने सपने में ऐसा कुछ देखा है तो आपको आने वाले समय में बहुत ही जल्द धन, ऐश्वर्य, आर्थिक संपत्ति, धन लाभ होने की ओर इशारा करता है। अगर आपने सपने में हाथ, पैर, उंगली, हाथ की उंगली, पैर की उंगली, अंगूठा कटा हुआ देखते हैं तो ये शुभ माना गया है। अगर सपने में आप देखते हैं कि आपका पैर कट गया है तो इसका मतलब होता है कि आपकी, आप जो आपके वर्तमान समय में जो परेशानियां थी, आप जो टेंशन ले रहे हैं, उसकी वजह से आपको ऐसे स्वप्न दिखाई देते हैं।
तो ये स्वप्न भी अच्छा माना गया है। आपको आने वाले समय में सारी परेशानियों से छुटकारा मिलेगा। अगर आप सपने में देखते हैं कि हाथ का पंजा ही पूरा कट के निकल गया है तो इसका मतलब होता है कि आपको आने वाले समय में आपको अपने सभी परेशानियों से छुटकारा, आर्थिक लाभ और धन लाभ, आर्थिक उन्नति की ओर संकेत करता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करें और हमारे चैनल को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। Thank you for watching this video.